नमस्कार जोहार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। नब्बे दशमलव तीन नौ प्रतिशत रहा झारखंड दसवीं बोर्ड का रिजल्ट। हजारीबाग की चार छात्राएं टॉप थ्री में, ज्योत्सना ज्योति ने टॉप किया, second topper Sana Sanjuri. Jharkhand academic council ने आज दसवीं बोर्ड का रिजल्ट जारी कर दिया है। इस बार नब्बे दशमलव तीन नौ फीसदी स्टूडेंट्स पास हुए हैं। टॉप थ्री में चार लड़कियां हैं, सभी हजारीबाग की इंदिरा गांधी बालिका हाई स्कूल की हैं। झारखंड टॉपर ज्योत्सना ज्योति को निन्यानवे दशमलव दो प्रतिशत नंबर मिले हैं। सेकंड टॉपर सना संजूरी को अंठानवे दशमलव छह प्रतिशत अंक मिले हैं। थर्ड टॉपर करिश्मा सृष्टि सौम्या को अंठानवे दशमलव चार प्रतिशत नंबर मिले हैं। दसवीं रिजल्ट में टॉप टेन में चौवालीस छात्र छात्राएं शामिल रहीं। इनमें से उन्नीस छात्राएं हजारीबाग के इंदिरा गांधी बालिका हाई स्कूल की हैं। तीन लाख अड़तीस हजार तीन सौ अंठानवे स्टूडेंट्स परीक्षा में पास हुए हैं। इनमें से दो लाख पाँच हजार एक सौ दस छात्र फर्स्ट डिवीजन से पास हुए हैं। एक लाख तिरपन हजार सात सौ तैंतीस स्टूडेंट सेकेंड डिवीजन में पास हुए हैं। सिर्फ उन्नीस हजार पाँच सौ पचपन छात्र थर्ड डिवीजन में पास हुए हैं। इस बार के रिजल्ट में लड़कियों ने बाजी मारी है। लड़कियों का पासिंग परसेंटेज इक्यानवे रहा, लड़कों का पासिंग परसेंटेज नवासी दशमलव सात शून्य रहा। बोर्ड का कहना है कि अगले दस दिनों में बारहवीं का रिजल्ट भी जारी कर दिया जाएगा। लोकसभा चुनाव में पहली बार हो रहा सैटेलाइट फोन का इस्तेमाल। लोकसभा चुनाव में पहली बार सैटेलाइट फोन का इस्तेमाल किया जाएगा। चुनाव आयोग राज्य के अलीपुर दुआर लोकसभा क्षेत्र के बक्सा पहाड़ से मतदान समाचारों के बारे में अपडेट रहने के लिए सैटेलाइट फोन उपलब्ध कराया है। बक्सा पहाड़ के छत्तीस कम नेटवर्क कवरेज वाले बूथों में से तीन बूथों पर बिल्कुल नेटवर्क नहीं है। इसके अलावा मतदान कर्मियों को वाटरप्रूफ बैग भी उपलब्ध कराए गए हैं। बक्सा पहाड़ पर बने मतदान केंद्रों तक टेढ़े मेढ़े पहाड़ी रास्ते से पैदल ही जाना पड़ता है। वहां मतदान कर्मियों से मोबाइल फोन पर संपर्क करना लगभग असंभव है। इसलिए इस बार चुनाव आयोग ने लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में सैटेलाइट फोन का इस्तेमाल करने का फैसला किया ताकि चुनाव आयोग को हर पल की जानकारी मिल सके। लू की चपेट में झारखंड, उत्तर पश्चिम की शुष्क हवाओं ने बढ़ाई गर्मी, पंद्रह जून तक ऐसा ही रहेगा मौसम। झारखंड में लगातार गर्मी बढ़ रही है। राज्य का लगभग आधा हिस्सा गर्म हवाओं की चपेट में है। अधिकतम तापमान हर दिन बढ़ता ही जा रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र की रिपोर्ट के अनुसार पिछले 24 घंटे में राज्य का मौसम शुष्क रहा। सबसे अधिक उच्चतम तापमान सरायकेला का रहा, यहाँ 43 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर दर्ज किया गया है। वहीं सबसे कम तापमान गोड्डा जिले का रहा, जहां बीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में कहा है कि जिस तरह का मौसम अभी चल रहा है, ऐसी स्थिति पूरे माह रहने वाली है। मई से पंद्रह जून तक गर्मी बढ़ेगी ही। मौसम विज्ञान केंद्र के रिपोर्ट के मुताबिक उत्तर पश्चिम से चल रही शुष्क हवा के कारण झारखंड का आधा हिस्सा लू की चपेट में आ चुका है। अधिकतम तापमान बढ़ रहा है और गर्म हवाएं चलने से लोगों का जीना मुहाल हो गया है। रिपोर्ट के मुताबिक उन्नीस अप्रैल यानी आज रांची और खूंटी का अधिकतम तापमान अड़तीस डिग्री सेल्सियस, बीस अप्रैल को उनतालीस डिग्री सेल्सियस और इक्कीस अप्रैल को चालीस डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है।
अबुआ आवास से पच्चीस हजार से अधिक आवासों में काम शुरू। राज्य में पच्चीस हजार से अधिक अबुआ आवास योजना से आवास निर्माण का काम प्रारंभ हो चुका है। वित्तीय वर्ष 2023-24 के प्रारंभ में हुई इस योजना से आवास निर्माण की प्रगति की लगातार समीक्षा की जा रही है। लगभग जिलों में इसका काम प्रारंभ हो चुका है, लेकिन स्वीकृत आवास के लक्ष्य से काफी धीमा है। ग्रामीण विकास विभाग ने आवास निर्माण कार्य प्रारंभ किए जाने की जानकारी मांगी है। लगभग पच्चीस हजार लाभुकों के यहाँ आवास निर्माण कार्य शुरू हो चुका है, जिसका ऑनलाइन जियो टैगिंग कर दिया गया है, फोटो भी अपलोड किया गया है। अबुआ आवास योजना से राज्य भर में एक लाख नब्बे हजार आवास की स्वीकृति की गई है, लेकिन इनमें से करीब तीस हजार लाभुकों को पहली किस्त की राशि नहीं दी गई है। ऐसे में राज्य भर के एक लाख साठ हजार लाभुकों के बीच पहली किस्त की राशि आवंटित की गई। इनमें से करीब पच्चीस हजार लाभुकों ने आवास निर्माण का काम शुरू कर दिया है। बेरमो में हाथियों के कुचले जाने से वृद्ध की मौत, दो महीने में हुई चौथी मृत्यु। जगेश्वर बिहार थाना क्षेत्र में हाथियों के झुंड ने कुचलकर चौसठ वर्षीय वृद्ध लहरू महतो की मौत हो गई है। यह घटना तेनुघाट वन प्रक्षेत्र के तिलैया जंगल में मुख्य सड़क के किनारे हाथियों की चपेट में आने से हुई। घटना शुक्रवार की प्रातः सवा पाँच बजे की है, जब रोजाना की तरह लहरू जंगल पहुंचा था। बताया गया कि वह महुआ चुनने और पलहा लेने जंगल आया था। यह घटना तिलैया रेलवे गेट से 500 मीटर पहले तिलैया सड़क के किनारे जंगल में हुई। घटना की सूचना फैलते ही ग्रामीणों की भीड़ जुट गई। जगेश्वर बिहार थाना प्रभारी क्रांति विलास अविनाश, मुखिया चिंता देवी पहुंचे। वन विभाग कर्मी नेहरू प्रजापति भी पहुंचे। उन्होंने प्रावधान के तहत मृतक के आश्रित को चार लाख रुपए मुआवजा मिलने की बात कही है। पुलिस ने शव का पंचनामा कर पोस्टमार्टम को तेनुघाट भेज दिया। वहीं घटना से मृतक की पत्नी मुरली देवी और अन्य परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। बीते चार सालों में सबसे खराब रहा इस साल का रिजल्ट, सिर्फ नब्बे दशमलव तीन नौ छात्र छात्राओं ने पाई सफलता। झारखंड में दसवीं बोर्ड का रिजल्ट जारी हो चुका है। इसमें गिरिडीह जिले के छात्र छात्राओं ने सबसे बेहतर प्रदर्शन किया, लेकिन अगर हम बीते साल से रिजल्ट की तुलना करें तो इस साल परीक्षा परिणाम में हल्की सी गिरावट देखने को मिली है। इस साल नब्बे दशमलव तीन नौ छात्र छात्राओं ने सफलता पाई है, जबकि बीते वर्ष पंचानवे दशमलव चार सात विद्यार्थियों ने सफलता पाई थी। इस वर्ष का परिणाम बीते चार सालों में सबसे खराब रहा। बंगाल निवासी कार सवार युवक से मैथन डैम स्थित इंटर स्टेट चेक पोस्ट पर साढ़े पाँच लाख रुपए बरामद। धनबाद के मैथन डैम स्थित इंटर स्टेट चेक पोस्ट पर एक कार से साढ़े पाँच लाख रुपए पुलिस ने बरामद किया है। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर धनबाद एसएसपी हरदीप पी जनार्दन के निर्देश पर जिले में वाहन जांच अभियान निरंतर जारी है। इसी मुहिम के तहत मैथन डैम स्थित इंटर स्टेट चेक पोस्ट पर जांच के क्रम में पुलिस की टीम ने कार जे एच एक शून्य बी पी दो चार आठ सात से पाँच लाख पचास हजार रुपए नकद बरामद किया है। बरामद रुपए के संबंध में बंगाल के कन्यानेश्वरी निवासी कार सवार विनोद यादव से पूछताछ के बाद पुलिस ने रुपए को जब्त कर लिया। बरामद रुपए की जांच के लिए पुलिस आगे की कार्रवाई में जुट गई है।
न्याय उलगुलान महारैली में शामिल होंगे पाँच लाख लोग। 21 अप्रैल को रांची के प्रभात तारा मैदान में होने वाली न्याय उलगुलान रैली की तैयारी को लेकर आईएनडीए गठबंधन के नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जानकारी दी है। कांग्रेस मुख्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में झामुमो के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि न्याय उलगुलान महारैली में शामिल होने का न्योता आईएनडीए गठबंधन के वरिष्ठ नेताओं को दिया गया है। कांग्रेस के राष्ट्रीय मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद व तेजस्वी यादव महारैली में शामिल होंगे। आप नेता व सांसद संजय सिंह और अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल ने भी महारैली में शामिल होने की सहमति दी है। महाराष्ट्र से शिवसेना उद्धव ठाकरे की ओर से प्रियंका चतुर्वेदी, नेशनल कॉन्फ्रेंस से फारूक अब्दुल्ला व भाकपा माले के दीपांकर भट्टाचार्य भी महारैली में हिस्सा लेंगे। श्री भट्टाचार्य ने कहा कि महारैली में झामुमो के तीन लाख से ज्यादा कार्यकर्ता शामिल होंगे। वहीं गठबंधन के दलों के भी करीब दो लाख कार्यकर्ताओं के जुटने का अनुमान है। उन्होंने कहा कि महारैली के साथ ही राज्य में लोकसभा चुनाव का शंखनाद होगा। इसमें शामिल होने वाले कार्यकर्ताओं को कोई परेशानी न हो, इसका ध्यान रखा जाएगा। कांग्रेस के प्रदेश महासचिव सह मीडिया प्रभारी राकेश सिन्हा ने कहा कि उलगुलान महारैली झारखंड ही नहीं बल्कि देश की दशा और दिशा तय करेगी। राजद के प्रदेश महासचिव कैलाश यादव ने कहा कि रैली के माध्यम से पिछले दस सालों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किए गए झूठे वादों का पर्दाफाश किया जाएगा। हेमंत सोरेन को साजिश के तहत जेल भेजे जाने से लोगों में नाराजगी है। लोकसभा चुनाव में जनता भाजपा को बेनकाब करेगी। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर के अपडेट मिलते रहें। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। फूफा ने पांच वर्षीय भतीजी को तलवार से काटकर मार डाला, सास पर भी हमला। रांची जिले के सोनाहातू थाना क्षेत्र से एक बड़ी खबर आई है। यहां एक शख्स ने पहले तो अपनी सास पर ताबड़तोड़ तलवार से हमला किया, इसके बाद उसने पाँच साल की बच्ची पर भी तलवार से हमला कर मार डाला। आरोपी का नाम दिगंबर सिंह मुंडा है। बताया जा रहा है कि बुधवार को अपने ससुराल पहुंचा था पत्नी को लेने। उसे घर में पत्नी नहीं मिली तो वह गांव में ही चल रहे रामायण पाठ में तलवार लेकर पहुंच गया। इसके बाद अपनी सांस पर तलवार से हमला किया, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गई। वहीं आरोपी की पाँच साल की भतीजी की मौत हो गई। मृत बच्ची शेफाली के शव को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भेज दिया गया है। इतना ही नहीं, सास के अलावा आरोपी ने साले की पत्नी सोमवारी देवी, पुसुमनी देवी और ग्रामीण कार्तिक मुंडा पर भी हमला किया, जिससे कई लोग घायल हो गए। गुस्साए ग्रामीणों ने दिगंबर को पकड़ लिया और उसे पुलिस के हवाले कर दिया है। मौके पर पहुंचे थाना प्रभारी चंदन कुमार ने बताया कि आरोपी दिगंबर सिंह मुंडा तमाड़ थाना क्षेत्र के अगरा गांव का रहने वाला है। डीसी जमशेदपुर नाम के फेक फेसबुक आईडी से जिला निवासियों को सतर्क रहने की अपील, किसी तरह के झांसे में नहीं आए, किसी भी अकाउंट में पैसा ट्रांसफर नहीं करें।
डीसी जमशेदपुर के नाम से फेसबुक पर फर्जी आईडी बनाकर लोगों से पैसे और गिफ्ट मांगे जा रहे हैं। जनसाधारण से साइबर फ्रॉड करने वालों दोषियों के झांसे में नहीं आने की अपील की गई है। जिला दंडाधिकारी सह उपायुक्त अनन्य मित्तल द्वारा पुलिस विभाग को मामले की जांच कर कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। आम लोगों से अपील की गई है कि सोशल मीडिया के जरिए संपर्क किया जा रहा है तो वे झांसे में न आए और तुरंत प्रशासन को सूचित करें। झारखंड के मुख्य चुनाव अधिकारी के रवि ने किया नक्सल प्रभावित इलाके का दौरा, दिया ये संदेश। झारखंड के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार आज लंबे समय से नक्सल प्रभावित रहे बूढ़ा पहाड़ क्षेत्र में चुनाव की तैयारियों का जायजा लेने पहुंचे। इस क्रम में वे गढ़वा जिले के बड़गढ़ प्रखंड में पड़ने वाले बूढ़ा पहाड़ के पास के गांव हेसातू पहुंचे, जहां उन्होंने बूढ़ा पहाड़ क्षेत्र में तैनात सुरक्षा अधिकारियों से स्थिति की जानकारी ली। के रवि ने ग्रामीणों से संवाद किया और उन्हें मतदान के लिए प्रेरित किया। इस दौरान मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के साथ सीआरपीएफ और पुलिस प्रशासन के वरीय अधिकारी भी साथ में थे। बूढ़ा पहाड़ के बाद श्री कुमार अपराह्न करीब दो बजे जिला मुख्यालय गढ़वा पहुंचेंगे। वे यहां सभी निर्वाचन पदाधिकारियों से तैयारी की समीक्षा करेंगे। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अपने दौरे में निष्पक्ष और भयमुक्त वातावरण में चुनाव कराने के साथ मतदान का प्रतिशत बढ़ाने पर भी जोर दे रहे हैं। हजारीबाग में अज्ञात ट्रक की चपेट में आने से युवक की मौत। हजारीबाग चतरा मार्ग स्थित कूद रेलवे स्टेशन पुल के समीप में एक अज्ञात ट्रक की चपेट में आने से युवक की मौत हो गई। इस घटना में युवक अजय कुमार की मौत हो गई, जबकि एक अन्य युवक सुरेश कुमार घायल हो गया। घटना की सूचना पाकर पुलिस मौके पर पहुंची और मृतक को पोस्टमार्टम के लिए शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल ले गई। घायल सुरेश का इलाज शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल में कराया गया। जुलूस मार्ग में तैनात पुलिस पदाधिकारी ने बताया कि शुक्रवार के अहले सुबह करीब डेढ़ बजे जुलूस से युवकों का एक टोली वापस घर जा रहा था। इसी क्रम में हजारीबाग से चतरा की ओर जा रही अज्ञात ट्रक युवकों को धक्का मारकर फरार हो गया, जिससे एक की मौत और दूसरा घायल हो गया। जमीन घोटाला मामला अब तक एक दशमलव दो पाँच करोड़ कैश व दो सौ छाछठ करोड़ की संपत्ति जब्त, बैंकों में जमा तीन दशमलव पाँच छह करोड़ फ्रीज। रांची में हुए जमीन घोटाले मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने अब तक पूर्व सीएम हेमंत सोरेन, आईएएस अधिकारी छवि रंजन और कारोबारी अमित अग्रवाल सहित 22 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। कुल इक्यावन छापेमारी और 9 सर्वे कर एक दशमलव दो पाँच करोड़ रुपए कैश जब्त किए गए हैं। वहीं आरोपियों के बैंक खातों में मिले तीन दशमलव पाँच छह करोड़ रुपए को फ्रीज कराया गया है। जांच एजेंसी ने गुरुवार को इस घोटाले में आधिकारिक रूप से बयान जारी कर यह जानकारी दी। ईडी ने बताया कि एक साल में दो सौ छाछठ करोड़ रुपए की अचल संपत्ति भी जब्त की गई है। इस घोटाले में तीन चार्जशीट दाखिल की जा चुकी है। जांच में मिले तथ्यों के बारे में चौदह बार राज्य सरकार को जानकारी दी गई है। सरकार के एफआईआर दर्ज करने की अनुशंसा की गई है। ईडी ने कहा कि हेमंत सोरेन और बड़गाई अंचल के तत्कालीन राजस्व उपनिरीक्षक भानु प्रताप प्रसाद को बरियातू रोड की आठ दशमलव आठ छह एकड़ जमीन हड़पने और अपराध से आय प्राप्त करने के मामले में गिरफ्तार किया गया था। उस जमीन को भी जब्त कर लिया गया है, जिसकी कीमत करीब इकतीस करोड़ रुपए है।
किराना दुकान में बिक रही थी शराब, पुलिस की छापेमारी में विभिन्न ब्रांड के शराब जब्त, दो आरोपी गिरफ्तार। देवघर जिले के देवीपुर थाना पुलिस ने दो किराना दुकान में छापेमारी कर विभिन्न ब्रांड के शराब बरामद किए हैं। देवीपुर थाना क्षेत्र के मनिवारपुर मोड़ स्थित विनोद यादव की किराना दुकान और कुल्हड़िया मोड़ स्थित सुनील मंडल की दुकान में छापेमारी कर शराब बरामद किया गया है। पुलिस को सूचना मिली थी कि दुकान में अवैध रूप से अंग्रेजी शराब बेचा जाता था। इसी सूचना पर पुलिस की छापेमारी टीम विनोद यादव के मनिवापुर मोड़ स्थित किराना दुकान में छापेमारी करने पहुंची। पुलिस ने आरोपी दुकानदार विनोद यादव को गिरफ्तार कर लिया। वहीं कुल्हड़िया मोड़ स्थित सरकारी विदेशी शराब दुकान के बगल में सुनील मंडल के जनरल स्टोर से अलग अलग कंपनी का अवैध शराब बरामद किया गया है। दुकानदार सुनील मंडल को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। महल छोड़कर जनता के बीच जाएं, दुमका में चाचा भतीजी में वार पलटवार, धधकती गर्मी के बीच चढ़ा सियासी पारा। दुमका में अभी तापमान तकरीबन 38 से 40 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच चुका है। वहीं चुनावी मैदान में भाजपा और झामुमो के बीच हो रहे तीखे संवाद से राजनीतिक पारा भी तेजी से ऊपर चढ़ रहा है। भाजपा प्रत्याशी सीता सोरेन और झामुमो प्रत्याशी नलिन सोरेन में मंचों, सभाओं और सम्मेलनों से लेकर इंटरनेट के मैदान में भी जुबानी जंग तेज है। नलिन सोरेन झामुमो प्रत्याशी नलिन सोरेन का एक बयान आया था, जिसमें उन्होंने कहा कि झामुमो और हेमंत सोरेन के विरोध में कोई भी विपक्षी प्रत्याशी अनर्गल बोलेगा तो उसे इधर से भी करारा जवाब मिलेगा। उन्होंने गीता कोड़ा के साथ हुए विरोध पर कहा था कि ऐसे जनाक्रोश का सामना दूसरे प्रत्याशियों को भी करना पड़ सकता है। अगर भाजपा प्रत्याशी सीता सोरेन भी अनर्गल प्रलाप करेंगी तो जनता का उनका विरोध कर सकती है। नलिन के इस बयान के बाद भाजपा लगातार झामुमो पर हमलावर है। प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने भी मोर्चा संभाल लिया है। बाबूलाल ने अपने पोस्ट में लिखा कि झामुमो द्वारा भाजपा की महिला प्रत्याशियों पर हमले की धमकी देना उनके कायरता और चुनाव के पूर्व ही पराजय को दर्शाता है। दुमका में पिकअप वैन और बाइक की सीधी टक्कर, महिला की मौत, दो अन्य गंभीर रूप से घायल। दुमका जिले के बासुकीनाथ नोनीहाट मुख्य मार्ग पर एक मछली लदे पिकअप वैन और बाइक की आमने सामने की जोरदार टक्कर हो गई। इस टक्कर में बाइक सवार एक महिला की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं एक युवती और बाइक चला रहा व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गए। घटना जरमुंडी थाना क्षेत्र के घोरटोपी गांव के पास की है। स्थानीय लोगों के अनुसार मछली लोड पिकअप वैन बासुकीनाथ से नोनीहाट की ओर जा रहा था। उसी समय जरमुंडी थाना क्षेत्र के घोरटोपी गांव के पास बाइक पर सवार तीन लोग कच्ची सड़क से मुख्य सड़क पर आ रहे थे। इसी दौरान अचानक दोनों एक दूसरे से टकरा गए। इस घटना में बाइक पर सवार रामगढ़ थाना क्षेत्र के लतबेरवा गांव निवासी 25 वर्षीय हीरामणि मुर्मू की घटना स्थल पर ही मौत हो गई, जबकि मृतका के पति विनोद सोरेन और पूनम हांसदा नामक एक युवती गंभीर रूप से घायल हो गई।
शांतिपूर्ण मतदान कराने में जुटा दुमका जिला प्रशासन, डीसीएसपी ने दुर्गम नक्सल प्रभावित बूथों का किया निरीक्षण। दुमका जिले के नक्सल प्रभावित क्षेत्र शिकारीपाड़ा में शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव संपन्न कराने के लिए प्रशासन कड़ी मेहनत कर रहा है। एक सप्ताह के अंदर गुरुवार को दूसरी बार प्रशासन की टीम शिकारीपाड़ा के दुर्गम नक्सल प्रभावित मतदान केंद्रों पर पहुंची। डीसी और एसपी ने बूथों पर उपलब्ध सुविधाओं का निरीक्षण किया और ग्रामीणों से बातचीत की। जिले के उपायुक्त सह जिला निर्वाचन पदाधिकारी आंजनेयुल दोड्डे और एसपी पीताम्बर सिंह खेरवार अपनी पूरी टीम के साथ गुरुवार को दुमका जिले के शिकारीपाड़ा प्रखंड के नक्सल प्रभावित मतदान केंद्रों पर निरीक्षण के लिए पहुंचे। सुरक्षा के लिए उनके साथ एसएसबी के जवान भी मौजूद थे। सर्चिंग पर निकले सुरक्षा बलों ने सोनुआ थाना क्षेत्र से सत्ताईस हजार नगद, एसएलआर राइफल, सीलिंग समेत दैनिक उपयोग के अन्य सामान बरामद किए। चाईबासा में सुरक्षा बलों ने सर्चिंग के दौरान नक्सलियों के उपयोग में आने वाले सामान, नकदी सहित अन्य सामान बरामद किए हैं। अभियान के दौरान गुरुवार को सोनुआ थाना क्षेत्र के केरीबार एवं टेंडर साई गांव इलाके के जंगली इलाके से भारी मात्रा में नकदी एवं अन्य दैनिक उपयोग के सामान बरामद किए गए हैं। सुरक्षा बलों ने सत्ताईस हजार रुपए के एसएलआर राइफल सीलिंग, एक नक्सली पिट्टू काला रंग, एक मोबाइल, दो बैग, एक लड़ाकू टोपी, एक बंडल वर्दी कपड़ा, एक जंगल जूते, एक वर्दी हरा रंग, विभिन्न प्रकार के आवश्यक जीवन रक्षक दवाइयां और अन्य दैनिक उपयोग के सामान बरामद किए गए हैं। बता दें कि भाकपा नक्सली संगठन के शीर्ष नेता मिसिर बेसरा, अनमोल मोछू, चमन कांडे, अजय महतो, सागेन अंगरिया, अश्विन अपने दस्ता सदस्यों के साथ कोल्हान क्षेत्र में विध्वंसक गतिविधि के लिए भ्रमणशील है। कोई रूठा है तो मना लेंगे, कार्यकर्ताओं की नाराजगी पर बोली कांग्रेस प्रत्याशी दीपिका पांडे। आईएनडीए गठबंधन से टिकट मिलने के बाद कांग्रेस प्रत्याशी दीपिका पांडे सिंह पहली बार गोड्डा पहुंची। उन्होंने कार्यकर्ताओं की नाराजगी पर भी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि अगर कोई नाराज है तो मना लेंगे, यह जिम्मेदारी हम पर छोड़ दे। उन्होंने कहा कि फुरकान चाचा और प्रदीप भैया के साथ बादल, इरफान, हफीजुल और संजय यादव भाई सभी हमारे साथ हैं। गोड्डा पहुंचने पर पार्टी कार्यकर्ताओं ने आतिशबाजी कर दीपिका पांडे का स्वागत किया। इस दौरान दीपिका पांडे सिंह ने कहा कि वर्तमान सांसद के झूठ और फरेब ने पिछले पंद्रह वर्षों में गोड्डा के विकास की गति को धीमा कर दिया है। आम लोगों की भाषा में कहें तो इस बार इन्हें गंगा पार भेजना है। दीपिका पांडे ने कहा कि जो सांसद कहते थे कि वे कोई प्रचार प्रसार नहीं करेंगे, उनके आने के बाद असर दिख रहा है। उन्होंने यह भी कहा कि जो सांसद चुनाव छोड़ शायद ही कभी क्षेत्र में दिखते हैं, उनसे न सिर्फ विपक्षी कार्यकर्ता बल्कि उनके अपने कार्यकर्ता भी परेशान हैं। वे भी मुझे बधाइयां दे रहे हैं। सरयू राय ने ढुल्लू महतो पर लगाया किसानों की जमीन हड़पने का आरोप, पूछा कहां से आ रहा इतना पैसा।
एक बार फिर से जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरयू राय ने धनबाद बीजेपी प्रत्याशी ढुल्लू महतो पर हमला बोला है। उन्होंने ढुल्लू महतो पर किसानों की जमीन हड़पने का आरोप लगाया है। सरयू राय ने जमशेदपुर स्थित अपने आवास पर ईटीवी भारत संवाददाता से बात करने के दौरान ये आरोप लगाया। सरयू राय ने बताया कि ढुल्लू महतो ने वर्ष 2022 में अपने गांव के कुछ किसानों की खेती की कुछ जमीन खरीद ली है और बाकी सारी जमीन हड़प कर अपनी चारदीवारी के अंदर ले ली और वहां से वह अपने कई काम करते हैं। पीड़ित किसानों ने उन्हें एक पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि उन्होंने इसे लेकर राज्यपाल के सामने अर्धनग्न होकर प्रदर्शन भी किया था, लेकिन उसके बाद भी उन्हें न्याय नहीं मिला। उन्होंने कहा कि इस मामले में उन्होंने किसानों को भरोसा दिलाया है कि वह उन्हें न्याय जरूर दिलाएंगे। रांची में भूगर्भ जल का दोहन रोकने की तैयारी, सभी भवनों में बनाना होगा रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम, जांच करेगा निगम। बेंगलुरु में व्याप्त जल संकट को देखते हुए रांची अभी से अलर्ट मोड पर आ चुका है। शहर के सभी भवनों व घरों में रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम बनाने की सलाह दी गई है। फिलहाल 300 वर्ग मीटर से अधिक क्षेत्रफल में बनने वाले भवनों में रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम बनाना जरूरी हो चुका है। मतलब करीब सात डिसिमल जमीन पर बनने वाले घरों के लिए हार्वेस्टिंग सिस्टम बनाना होता है। इससे कम क्षेत्रफल में बनने वाले भवन इससे मुक्त हो जाते हैं, जबकि नगर निगम से स्वीकृत होने वाले नक्शा में अस्सी प्रतिशत छोटे भवन होते हैं। तीन से पाँच डिसिमल जमीन पर अधिकतर घरों का निर्माण होता है। इस वजह से अधिकतर घरों में बोरवेल कराकर जमीन से पानी तो निकाला जा रहा है, लेकिन वर्षा जल संरक्षण नहीं किया जा रहा। इसे देखते हुए निगम प्रशासक के निर्देश पर टाउन प्लानर ने सभी लाइसेंसी टेक्निकल पर्सन को ईमेल भेजकर साफ कहा है कि सभी भवनों में रेन वाटर हार्वेस्टिंग बनाने पर जोर दें। जिस भवन के नक्शे में रेन वाटर हार्वेस्टिंग बनाने का लेआउट बताया जाता है, उनमें भी अनिवार्य रूप से सिस्टम बनवाएं। हार्वेस्टिंग सिस्टम बनवाने की जिम्मेदारी भी संबंधित आर्किटेक्ट की है। हार्वेस्टिंग सिस्टम बनने के बाद इसकी रिपोर्ट भी निगम को देने के लिए कहा गया, ताकि भवन मालिकों को अधिक टैक्स देने से मुक्ति मिल सके। झारखंड की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। हमारे चैनल news jharkhand पर चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार।